नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से मैं आपका दोस्त राजिश आपके टेट सी टेट की तायारी में पुनह उपलब्ध हूँ और आज का हमारा टॉपिक है विकास के सिद्धान्त और नियम लॉज एंड प्रिंसिपल ओफ डेवलप्मेंट तो लिज शुरू करते हैं शारिरिक व मानेशिक विकास के कई सिद्धान्त और नियम है पहला नियम पहला सिद्धान्त है मस्तक धा मुखा सिद्धान्त इसके अनुसार पहले सिर बनता है और बढ़ता है बाद में धड़ हाथ और अंत में पैर का विकास होता है दूसरा सिध्धान्थ निकट से दूर का सिध्धान्थ है इस सिध्धान्थ के अनुसार पहले केंदर के निकट के अंगों का विकास होता है तथा केंदर से दूर के अंगों का विकास बाद में होता है तीसरा सिध्धान्थ है सामान्य से विशेश की ओर का सिध्धांध प्रजनिनिक मनो विज्यन के सिध्धांद के अनुसार विकास की क्रिया पहले संपूर्ण की दृष्टी से होती है और बाद में अंग विशेश की वृद्धी और विकास होता है चौथा सिध्धान्थ विकास विवेक पूर्ण प्रियोग का नियम इस सिध्धान्थ के अनुसार मानो प्राणी की विवेक शिलता का क्रमिक विकास उसके प्रियोग में निहित होता है तो दोस्तो आईए आगे अगला सिध्धान्थ देखें तो अगला सिध्धान्थ है पांचो सिध्धान्थ सुधार का नियम विकास सुमेव सुधार होता है वास्तों में मनुष्य का यह गुण है कि अपने परियावरण से वह बहुत कुछ सीखता है और ग्रहण करता है इसके फलसुरूट उसमें सुधार होता है छटा सिध्धान्थ है सरल से जट्ल का सिध्धान्थ इसका तात पर यह है कि पहले बालक सरल चीजों को करता है और बाद में वह जटिल चीजों को करता है तो यह छे सिधान्त हो चुके एक इंपोर्टन जानकारी है विकास के दो आधार हैं पहला आधार अनुवान शिक्ता जिसे हरिडिटी दूसरा आधार है परियावरण इन्वायर्मेंट तो यह हुए विकास के छे सिधान्त आएए दोस्तों आगे चलें अब हम पढ़ेंगे विकास को प्रभावित करने वाले कारक तो विवकास को प्रभायत करने वाले कई कारक हैं जो कि इस प्रकार हैं पहला है बुद्धी, इंटेलिजन्स, दूसरा है अंतह स्त्रावी ग्रंथिया, ग्लैंड्स ओफ इंटर्नल सिक्रीशन, तीसरी है प्रजाती, चौथा भुजन वपोशन, पांचवा संस्कृति, छठा परिवार, सात्वा, अभिप्रेडर्ण, जिसे हम मोटिविशन भी कहते हैं, तो दोस्तों यह हमने जानकारी हासिल की, विकास को प्रभायत करने वाले कारत के बारे में, आए दोस्तों आगे चलें, अब हम यहां पढ़ेंगे, विकास पर आधारित वस्तूनिष्ठ प्रश प्रश्न है, सिक्षा में मनोविज्ञान की सर्वा दिक महत्तु पोण उपियोगिता है, तो मनोविज्ञान की उपियोगिता मनोविज्ञान मानो वेवहर का अध्यन करता है, दूसरा प्रश्ण है, शिक्षा मनोविज्ञान सीखने के क्यों तथा कब से संबंधित है? यह मत किस मनोवज्ञानिक का है? तो यह मत क्रो एव क्रो जी का है तीसरा प्रश्ण है, बालक एक ऐसी पुस्तक के समान है, जिसे सिक्षक भली बाती पढ़ता है, यह किस का कथन है? तो यह रूसो का कथन है चौथा प्रश्ण देखते हैं शिक्षा मनु विज्ञान अध्यापकों के निर्मान की आधार शिला है यह किसका कथन है तो यहां चार्ल्स इसके नर्जी का कथन है पांचवा प्रश्ण किशोरावस्था की आयू सीमा क्या है कि सुरावस्था की आयुस्विमा 14 से 18 वर्ष तक की है विकास की द्रिष्टी से जीवन का आधारिक समय तो विकास की द्रिष्टी से जीवन का आधारिक समय है सैश्वावस्था इन्फनसी अगले प्रश्ण पर चड़ते हैं सात्वा प्रश्ण विकास एक लगातार और धीरे-धीरे होने वाली प्रक्रिया है यह कथन सके नर्ची का है आठव प्रश्ण गामक विकास से आशय है तो गामक विकास से आशय है बच्चे की शक्ति, गती और मांच पेशिय विकास से संबंधित नवा और अंतिम प्रश्ण विकास के घटक होते हैं तो विकास के घटक अमूर्थ होते हैं आए दोस्तों आगे बढ़ें अगला है विकास का स्वरूप और शिक्षा Nature of Development and Education प्रथम है विकास विकास प्रकृति का शाश्वत नियम है इसे प्रकार विकास एक सतत सक्रिय प्रक्रिया है टेलर महोदय ने लिखा है जीवन विकास की एक प्रक्रिया है यह सतत होती रहती है मनुष में जो कुछ अभी है उससे बदल कर कुछ भिन हो जाने की प्रक्रिया जीवन के प्रतिक्षण में चलती रहती है सिक्षा और सिक्षा मनों विज्ञान के अध्यन में बालवे वहर की जानकारी की दृष्टी से विकास के चारू पक्षों पर ध्यान रखते हैं तो पहला है प्रथम पक्ष शारिरिक दीस फिजिकल दूसरा पक्ष मानसिक दीस मेंटन तीसरा समवेगात्मक या भावात्मक इमोशनल चौथा पक्ष है सामाजिक शोशल पक्ष ये चारू पक्ष परसपर घनिस्ट संबंध रखते हैं और इनका सामुहिक प्रभाव और इनका सामुहिक प्रभाव शिक्षा पर भी पढ़ता है शिक्षा की दृष्टी से भी इसका महत्त अत्यधिक होता है तो ये जानकारी हमने हासल की विकास के स्वरूप ये शिक्षा से संबंध हैं आई ये नेक्स टॉपिक पर चलें जो की है सारेरिक विकास के नियम विकास आत्मक मन विज्ञान की अध्यनों के फल स्वरूप विकास के नियम मिलते हैं ये नियम शारेरिक विकास को नियंतरित करते हैं तो पहला नियम है निश्चित दिशा का नियम दूसरा नियम है विकास चक्र का नियम दूसरा नियम है विकास चक्र का नियम दूसरा नियम है लाय का नियम दूसरा नियम है विकास चक्र का नियम दूसरा नियम है विकास चक्र का नियम दूसरा नियम है लाय का नियम law of proportions छठा नियम है ling का नियम law of sex सात्वा नियम है सहसंबंध का नियम law of correlation आठवा और अंतिम नियम है अब्ध्यास का नियम law of exercise तो ये जानकारी हुई शारिरिक विकास के नियम सहसंबंध है आई दोस्तों आगे चले अब अगले टॉपिक पर मानसिक विकास एव नियम mental development तो क्रो एव क्रो के शब्दों में मानसिक विकास निश्चित रूप से उस योगिता के विकास की और संग की ओर संकेत करता है जिससे अधिक सचेतन लक्षों या प्रयोजनों की प्राप्ति के लिए प्राणी प्रैतन करते हुए परिया वरण की दश्चाओं के अनुकूल व्यवहर करता है क्रो एंड क्रो के नुसार अब आगे जानेंगे मानसिक विकास के नियम हां दोस्तों मानसिक विकास के नियम लाउज ऑफ मेंटल डेवलोप्मेंट तो पहला नियम है क्रमिक विकास का नियम लाउफ ग्रैजूल डेवलोप्मेंट दूसरा नियम अभिव्यक्ति का नियम है, law of expression, तीसरा नियम है, शुक्ष्मता का नियम, law of abstraction, चौथा नियम है, प्रत्य का नियम, law of concept, पांचवा नियम है, समन्वाई करण का नियम, law of coordination, समन्वाई करण, छठा नियम है, और अंतीम नियम है यह, चेतन और अचेतन का नियम, laws of conscious and the unconscious, law of the conscious and the unconscious, दोस्तों, यह हमने जानकारी हासिल की, मानसिक विकास नियम के बारे में, आप आगे चलते हैं, आज का नियम टॉपिक, मानसिक विकास के पहलू, aspect of intellectual development, तो मनोवाई ज्यानिकों ने इसके अंतरगत नियम लिखेत योग गयताओं, यह वो मन की क्रियाओं को रखा है, aspect of intellectual development, मानसिक विकास के पहलू है, पहला, सम्वेदन, सम्वेदन, sensation, दूसरा है, निरिक्षन, observation, तीसरा, अवधान, attention, चौथा, विस्मरण, forgetting, पांचवा, चिंतन, that is, थंपिंग, छठा, निर्णाय, judgment, सात्वा, अधिगम, या सीखना, learning, आठवा, अभीरूची, interest, नौवा, धारणा, notion, तथा, अंतिम, विश्वास, जो की faith है, तो दोस्तों, यह जानकारी हमने प्राप्त की, मानसिक विकास के पहलू के सम्मंधित, तो दोस्तों, जुड़े रहे हैं मेरे वीडियो से, जिन्होंने मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो उन दोस्तों से request है, कि प्लीज सब्सक्राइब करें, अपने comment, लाइक, डिसलाइक जरूर दें, तो दोस्तों ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, मानसिक विकास के अन्मुद्दों पर, अन्टॉपिक्स पर, तब तक के लिए दोस्तों, बाई, जैहिन, बाई